इनके अंदर अभी भी गुजराती मान सकता है, भाजपाई मान सकता है, संप्रदाइक मान सकता है इनको बदलिये. देर होने का ही प्रणाम है कि नलंदा जीला का Espi दंगाईयों को मदद किया, दंगाईयों को कंट्रोल नहीं किया जिसके चलते बिहार सरीक में दंगे हुए और इसलिए हम मांग सरकार से करने के लिए आये हैं बिहार के कई जिलों में तनाव ब्याप्त है कई इलाके में कर्फिव की बात की गई धारा 144 लगा दिया गया सनाटा इलाके में पसरा हुआ है लेकिन उसकी गूज बिहार बिधान मंडल में सुनाई दे रहा है लेकिए किस तरीके से बिधान मंडल के बाहर सत्ता धारी दल के सयोगी ही अब सवाल उठाने लगए हैं अपने सरकार पे सवाल पूछ रहा है वहां के स्पी से खास तोर पर नितीज के ग्रिह जिलार नलंदा के जो पुलिस कप्तान है उनके भूमिका की जात की मांग कर रहे हैं माले ने सिदे तोर पे कहा दिया है कि जिस तरीके से राम नौमी के जुलूस में पुरे बिहार के कई जगों पर हिंसा हुई इसमें बीजेपी की साजिस है लेकिन इसमें सरकार की बड़ी भिफलता है सरकार से चूख हुई है क्या कुछ का रहे हैं माले की विजायक उनसे समस्ते इन कि आखिर इलाके में सनाटा और सदन में हांगा माग क्यूं है अपने ही सरकार पर सवाल कि सरकार को हम बार-बार कह रहे हैं इस सरकार बदली है हम लोगों समर्धन दिया है लेकिन जो प्रदमारी है J जिलो में जो ISP है टीम है इनके अंदर अभी भी गुजराती सिखता है भाजबाई मांसिखता है संप्रदाइक मांसिखता है इनको बदल्य देर होने कहीं परणाम है नलंदा जिला का sp अबंगाईों को मदद किया दंगाईों को कंट्रोल नहीं किया जिसके चलते बिहं academics तरिक में दंगे हुए और इसलिए हम मांग सरकार से करने के लिए आये हैं कि उस पी पर खरवाई हो के करनामों कोई जाच किया जाए और इसके साथ-साथ बहुत दुखद बात है कि हमारे देश के ग्रीह मंत्री मानिये अमिश साहजी बिहार आये थे और उनको दंगायों पर एक्सल लेने की जड़ती ऐसा नहीं करके उनको भासन मुणों ने कहा उल्टा सब्द का प्रयोग किया उल्टा ही यह करते हैं काम गुजरायत में जो दंगा करने वाले लोग हैं उनको 15 अगस्त पर छोड़ दिया गया बिल्किस बानों के दरिंदों को और उनको भव्य करने के बदाए राहुल गांधी को सजा दिलवाया राहुल गांधी की सदस्ता खतम कर दिया और इसलिए हम कहना चाहते हैं भाजबाईवां से भी कि परदर्शन कर रहे हैं और दूसरे तरफ बीजेपी के लोग भी परदर्शन कर रहे हैं उनके बास भी चलेंगा और उनकी भी बाते सुनेंगे क्या खिर वो क्यों सदन के बाहर थंगा माबर बार है यह लो मुह मिठा करो आज मैने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पु अरे लोन अप्रूब हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहां अपना घर भी तो नहीं है वहां इसलिए तो एक और बिठाय का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिन्दगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सब अड़े अड़े आप क्यों मुमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious lifestyle redefined